तो प्रेंट्स चलिए आज कुछ न्याज सिख लेते हैं बाइक कर ले थी आप लोग देख रहे हैं मेरे पासे बजाज कंपनी का एभेंजर 220 220 एस्ट्रेट बैक है और जैसा कि इस बैक में प्रवलाम आगे कि बैक बिल्कुल पीक अप नहीं ले रहा है रेस बिल्कुल नहीं चोड़ते हैं तो बैक आगे बिल्कुल नहीं पर रहा है पिसे धका देकर आगे बढ़ाना पर रहा है उस बैक को मुझे लग रहा है कि सबसे पहले का कलच कवर कॉपेंड करेंगे उसके बाद इसको चेक अप करते हैं किसे बैक में कौन-कौन सा पाट खराप हो गया है उस है तो चैनल को सस्क्राइब कर लिजेगा और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लिजेगा ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे अब उसके बाद इस दोनों नट को आपेंड करेंगे दस अनों के टीरिन से ताकि यह पलेट फुल एस अब सबसे पहले है इंजन्ह 2050 के लिए डीयाटर लगा जो इन ज़न वज्जादा जल्दी गर्म खन-डया हो इसका दोच ग्मेंट मीर्वास को मास क्या व की कि अपर उपन एंगी और यह उडवक्र का ऐपन हो गया गॉल्ट अभी शार्ट वोल्ट को अभी आप देख लेंगे विट्वह अवाट घ्टल बॉल्ट को आपिन कर लिए दूट अँझा आइस का आपन करनेंके कलाच कोवर कर दों को हुआ कि आप फुल कर किया बाहर आगया देख लें करेंक वैट इस तरह का पुलर को इसके अंदर प्रोपर सेटिंग कर देंगे फिर उसका इस नट को आपन हो गया हुए हम इसका है अपको आ या आपको देखे यहां बतला रहे हैं इस कलच होजिंग में जो नट लगा है तो फ्रेंड्स आपको बतला दें इसके बीच में एक कट लागा चारो तरप से इसका मतलब यह होज़िसे उनटा चूली है इसको गुफल से और बैक को नट करते हैं उस तरह सिस बैक का नट आपन होगा अब आपन हो गया है और इसका आश्टे से कलाच पर निकाल लेंगे तो फ्रेंज देखिए खुल करके बाहर आगया है यहां बेदेख रहे हैं और इस बैक में देखे प्रोब्लम क्या आगया है कालच हब इस तरह से घीच गटिफ सेंटर बिलकुल कट चूका है विलकुल खराप हो गया है उसके अंदर जैसा चुरी डर्शाठ प्रेशर ब्लेट लगा है दोनों प्रेशर प्लेट फिटिंग जेशों बिलकुल तरीका से निए क्या गलत तरीका से चुरी सेटिंग कर दिया गया था अब इसमें हम नया कलर्च फुलेट फिट करेंगे और इस बैक का कलर्च होग कलर सेंटर दोनों चैंज करेंगे आपको एक चुछ और बतला रहे हैं अगर यह बैक का होजिंग कटोरा आगर आप बाहर निकाल रहे हैं उस ट्यम आपको करना क्या है इस पाले जिए चार नहीं करना वैसे छोड़ देना नहीं तो आपको बैक काई सीजर आपको स्टेटिंग करना परेगा नहीं तो आपका बैक काफी ज़धा बैब्रेट करेगा अब होजिंग को बाहर निकालना चाहते है इसको पलेट को आपन कर लेना यहां से पले तो बाहर निकल गया ढोडिआ है तो फ्रेंट देखिए यहीं वह फूलर है लगो लोग वाइब्रेसिंग करते हैं यह से फ्यूंच आप निकल गया आप चाहű assumptions कर लेंड को इस तरह से बाहर निकाल सकते देखिए प्रोपर तरीका सीजर गिर बिल्कुल परफेक्ट सेटिंग कुछ भी करना है सिजर गियर को किस तरह सेटिंग कर लाता है यह आपको इस वीडियो का बतला देगे लिए वीडियो में अंतक होने वीडियो कहीं से भी आप लोग एसकिप नहीं कीजिएगा देखें टोटल पार्ट को हम नहींण तरह से क्लीन करने यहां फेल सीजर पर याप को सेटिंग करने ना इसे तरह से अब को शीजबी अधर ये को सैटिंग कर लेता से कि आपको इसको पहले सेटिंग कर लेता है कि सीजर गियर पिनियन को पर यह सेटिंग हो गया अब इसके अंदर आपको सेट करना है होजिंग कटो रहा तो चलिए हम होजिंग कटोरा को फिट कर लेते हैं में जो इसका टैमिंग हो दो तीन फो टैमिंग है एक आपको इस पंच इसके सामने लखना है और यह जीजर किन हैश करके चर्ड़क का अपको कर देना है तो आधर पीशह करकिक्ड कर अंदर प्रोपर्सटिंग कर लेक लएक टेंट को प्रोपर यह शाट हो गया अब इसके अंदर आपको टाल देना है और जिंक टोरा का जो वार्सल है इस तरह से डालना है देखी वर्सल मेरा फिट हो गया है हाब भी इसका खराब था अर्ट क्लच सेंटर भी इसका खराब हो गया था तो है जिसका प्रैस है दोसू एक सर्थ रुपया और इसका पाट नमर है यह इसका पाट नमर है 200 रुपए इसका प्रैस है और यहां पर लिखा हुआ है कलोच सेंटर कर लेते हैं बजाज का जेनुवन पाट है देखिए आपे क्वैलिटी भी बिल्कुल पर्फेक्ट है उसके बाद देखिए यहां पर यह क्लोच सेंटर इसका पाट नमर होगा यहां कि आप देख लीजिए पाट खराप नहीं हो अभी क्योंकि बिल्कुल नया पाट है पाट नमर का देखिए पाट नमर घिजगी आए यहां पर आपको नहीं बतला सकते हैं यहां पर पर फेक्ट जन्वान पर इसमें आपको चार पांस ठोड़ा प्लेट सेम लेता है एक आपको छोटा थोड़ा जैसे आपको चूरी जैसे आपको प्रेशर प्लेट म्लमा जोडेकर दाला है दूसरा देख रहे यह इसका अपको तरह से डालना है लेकर से नहें लेतलें 對 कि पूसके बाद एक क्लरस्पले बाल देना है एक प्रेसर पूले डाल देना है इसी तरह से अपको असलोच प्रेसर फित कर लेना है घूछ फिट करेंगे इसमें हो कैसे भी सेट कर सेग्डे इसमें आपको यहीं म districts करने करना है तो आप हम क्या करेंगे च्छोटा सा बॉल्टेट कर लेंगे हाँ पर के बाद कि इसको हम फिट कर लेंगे हाँ इस तरह से इसको तुरा आगे पिछे किजिए गा तो पर आपको शेटिंग हो जाएगा कर लेना है पहले इसको वार्सल डाल देना है एक चीज और बतला देखिए आप नट पर बीच में कट क्या हुआ है जो कट क्या है उन्टा गोना रहता है जिस तरह से दूसरे बैक में नट को आपन करते हैं उस तरह से बैक में में नट को टेंट करना है चलिए हम इस नट को फटा फट से टेंट कर लेते हैं आपने में परोपा टेंट हो अब इसके अंदर पास्ट को आश्ट को डाल देना हैं आपर है और उसके बाद इस पलेट को फिट कर लेना यहांपे वह वह लुए हैं इस तरह से अभी हम फिट करेंगे गेंगैंद इसको इसको इसमें आपको सुन्टा को नममील रहा है श्ली बिल्कुल não यह पहले हम इसनट को आफेट कर लेते हैं प्रोफ का टेंट हो गया अब इसको हम इसका प्लेट अब टेंट कर लेंगे आपके अब देखिए कलच का काम दो था वह बिल्ट कुल कम्प्लीट हो गया अब इस शीजर गेर को बैलेंस अरे चैहीं पूल राइस को हम खोल करके बाहर निकाल लिए अब इसको ऊपर हैं कि जो कि पुलेट को मिहां पर फूल्टेंट कर देंगे कि बाइरिंग है बाइरिंग को पर देख एक कलच ठेसी लगा हुआ है इसमें प्रोपर सेटिंग कर देते हैं इसको पर डाल देंगे कलच गैसकिट को तो आपको गैसकिट जाए जो पल्सर 1.5 cc पल्सर 220 और एभेंजर दोनों बैक में आपको सेम ही गेहट गैस यह जो कलच हुआ फिट हो जाएगा तो देखिया इस बैक में हम खलच गैस्टिट प्रोपर सेटिंग कर लिए इसका सेंटर करने लिए लिए फिंट भूस यहां पर लागा दूसरा बुस्य यहां पर लागा ताव मिसके अंदर खलच को फिट कर लेंगे कि यहां पर देख रहे हैं बै पर आपको बतला रहा थे इस बैक का जो शीजर गियर किस तरह सेटिंग क्या जाता है इस टॉपिक में हमने एक वीडियो अल्डेटी बना रहे हैं तापको नीचे डिस्ट्रेप्शन बॉक्स में सीजर गियर सेटिंग करने का लिंक मिल जाएगा तर तक के लिए तना हैं तो मुझ वेलकम